आज का जो वीडियो है वो रिक्वेस्टेड वीडियो है, जो कि ममता मिश्रा ने हमसे रिक्वेस्ट किया है कि आप बाबा जी से पूछ कर एक वीडियो बनाइए, जिसमें आप बताइए कि किस तरह से बहुत ही आसानी से शराब को छुड़वाया जा सकता है। तो मैं जा रही थी बाबा जी के पास तो मैंने सोचा चलिए वीडियो भी बना लेते हैं। तो थोड़े से यहाँ मैं फल लेके जा रही हूँ, ज़्यादा इसलिए नहीं लेके जाती हूँ क्योंकि वहाँ पर कोई फ्रिज वगैरह नहीं है तो सारे फल जो है ख़राब हो जाते हैं। जब भी ज़रूरत पड़ती है तो घर से थोड़ा थोड़ा करके भेज देती हूँ। देखिए, स्वास्थ्य के लिए किसी भी प्रकार का नशा हानिकारक होता है। शराब का सेवन शरीर पर कई तरह के नकारात्मक प्रभाव डालता है। दिल से लेकर लीवर, हर अंग के लिए शराब पीना खतरनाक हो सकता है। अल्कोहल का नशा छुड़ाने के लिए सबसे ज़रूरी है आपकी इच्छा शक्ति को दृढ़ बनाना। मुझे शराब छोड़नी है, ये कहने भर से आपकी शराब की लत नहीं छूट जाएगी। इस लत से छुटकारा पाने के लिए इच्छा शक्ति और खुद पर काबू रखने की ज़रूरत होती है। शराब की पुरानी आदत इतनी जल्दी नहीं बदलती। अगर इसे आपको छोड़ना है तो आपको हार नहीं माननी है, ये अंदर ही अंदर आपको खोखला कर देगी। बहुत सारे घर इस शराब ने बर्बाद कर दिए हैं और इन सब में सबसे ज़्यादा अगर कोई पिसता है तो वो है आपके छोटे मासूम बच्चे। शराब जिस घर की दहलीज पर एक बार आ जाती है ना, उसका घर में बहुत ही कलेश रहने लगता है। बच्चे दाने दाने को मोहताज हो जाते हैं। आदमी को अपना होश नहीं रहता, कहीं नाली में पड़ा होता है, कहीं कुत्ता मुंह चाट रहा होता है, उसे अपने तन बदन का होश नहीं रहता। तो देखिए, मैं बाबा जी के पास आ गई, बाबा जी लेटे थे तो मैंने यहाँ पे इन्हें फल दे दिए और इसके बाद फिर बाबा जी ने मुझे उपाय बताया। देखिए, एक चीज़ आप अच्छे से समझ लीजिए, इस लत से छुटकारा पाने के लिए मजबूत इच्छा शक्ति और खुद पर काबू रखने की ज़रूरत है। कई लोग तो खुद चाहते हैं कि शराब छूट जाए, अपने बच्चों से कहते हैं कि इसको तू हाथ मत लगाना, मैंने पी तो पी, लेकिन क्या करें, अंदर से उनका जो इच्छा शक्ति है ना इतनी ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है कि वो शराब को देखते ही उनका मन जो है ना मचलने लगता है। तो यहाँ पे देखिए बाबा जी क्या देख रहे हैं, आपको पता है बाबा जी देख रहे हैं रामायण। तो मैं यहाँ पे आती हूँ ना तो कभी-कभी बाबा जी को रामायण दिखा देती हूँ, क्योंकि अब ये वाली रामायण ना आती नहीं है, ऐसे देखने को नहीं मिलती, तो यूट्यूब पे देखने को मिल जाती है। तो पुराने जो बुजुर्ग लोग होते हैं ना, महाभारत रामायण वगैरह ज़्यादा देखना पसंद करते हैं। तो चलिए अब हम उपाय के बारे में जान लेते हैं।
सौंठ रोज थोड़ो थोड़ो काढ़ा बना के पियो तो शराब छूट जाएगी। अजवाइन और सौंठ दोनों को मिला के काढ़ा बना के पियो तो शराब छूट जाएगी।
तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि हमें क्या करना है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ एक गिलास पानी लिया है और गैस को मैंने ऑन कर दिया है। इसको डाल देंगे हम एक छोटे से भगोने के अंदर और अब हम इसके अंदर डालेंगे यहाँ पे एक चम्मच सौंठ। अदरक होती है ना, उसको सुखा के उसका पाउडर बना लेते हैं, उसी को सौंठ कहते हैं। तो ये देखिए एक चम्मच लेना है हमें, इसको डाल देंगे। और इसको डालने के बाद दूसरी चीज़ हमें लेनी है अजवाइन। तो एक चम्मच सौंठ और एक चम्मच ही हमें अजवाइन लेनी है और इसको भी हम डाल देंगे इसी भगोने के अंदर।
और इस पानी को हमें तब तक उबालना है जब तक कि ये आधा न रह जाए। बहुत ही पुराने ज़माने का तरीका है ये, आपको बहुत पहले से लोग इस्तेमाल करते आ रहे हैं इसे। बाबा जी बता रहे थे बहुत सारे लोगों को इस तरह से फ़ायदा हुआ है, तो आप भी ज़रूर करके देखिएगा इसको। ये देखिए इसमें उबाल आ गया है, तो इसको अभी हम आधा हो जाने देते हैं। पहले तो मैंने सोचा कि इस पे वीडियो नहीं बनाती हूँ, कौन देखेगा इसे, लेकिन फिर मैंने जब देखा कि काफ़ी सारे लोगों की रिक्वेस्ट आ रही है इसके ऊपर भी वीडियो बनाने के लिए, तो मैंने सोचा चलिए कोई नहीं, वीडियो बना लेते हैं। अगर किसी का भला हो जाए तो इसमें बुराई क्या है। ये देखिए पानी हमारा आधा रह गया है यहाँ पे। गैस को हम बंद कर देंगे और इस पानी को ठंडा होने देंगे। इसके बाद हमें इसको छान लेना है। तो छानने के बाद हमें डायरेक्ट ही इसका यूज़ नहीं करना है, इसको हमें 48 घंटे के लिए छोड़ देना है। तो अभी गर्मियां हैं तो आप फ्रिज के अंदर इसको स्टोर कर सकते हैं। तो ये देखिए अच्छे से पानी ठंडा हो गया है। इसके बाद मैंने इसको एक गिलास के अंदर निकाल लिया है। तो देखिए जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि इसको 48 घंटे तक आपको यूज़ नहीं करना है, इसको ऐसे ही रख दीजिए, छोड़ दीजिए इसको। तो देखिए कैसे देना है इसको, आप सुबह दे दीजिए खाली पेट आधा, और आधा आपको शाम को देना है खाना खाने के बाद। शराब पीने से जो शराबी है ना उसके अंदर सल्फर की कमी हो जाती है। जब आप ये उसको देंगे ना तो इसमें जो अजवाइन है वो सल्फर का काम करेगी, और जब हमारी बॉडी के अंदर सल्फर जाएगा तो जो अंदर से इच्छा होती थी ना शराब पीने की, वो बिल्कुल ही बंद हो जाएगी। इस नुस्खे को आप आजमा के देखिए, बहुत सारे लोगों ने इससे फ़ायदा पाया है। लेकिन एक बात आपको यहाँ ध्यान रखनी है, अभी आप इसको सेवन ना करें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है। सौंठ और अदरक दोनों ही गर्म होता है, तो आप कोशिश करें कि इस नुस्खे का प्रयोग आप ठंडों में करें। और ठंडी में तो वैसे ही हम अपने शरीर को गर्म रखने के लिए गर्म चीज़ें खाते हैं, तो ये आपको बिल्कुल भी नुकसान भी नहीं करेगा। और मान लीजिए कोई ऐसा इंसान है, ढीठ कहते हैं ना जिसे, ढीठ वो छोड़ना ही नहीं चाहता, तो आप क्या कीजिए, उसे चुपके से इसको देना है। कैसे देना है, आप इसको दाल का पानी बता दीजिए या कोई भी एनर्जी ड्रिंक बता दीजिए, इस तरह से आप उसको दे दीजिए। और ऐसे भी वो नहीं पीता है तो पूड़ी या रोटी जो भी खाएं उसमें इस पानी को, उससे आटा गूंद के इसका पानी दे दीजिए। हंड्रेड परसेंट आपको लाभ होगा। और मॉर्निंग में जब आप ये उसको दें तो उससे कहिए कि थोड़ा सा बाहर गार्डन वगैरह हो तो उसमें घूमने जाए और अंदर बाहर सांस गहरी गहरी छोड़े। इससे क्या होगा, जो भी इंसान ये शराब वगैरह पीता है उसकी इच्छा शक्ति मजबूत होगी, जो उसके शराब छोड़ने में सहायक होगी। बाकी अगर आपको कोई भी चीज़ समझ नहीं आई हो तो हमेशा की तरह कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो बाबा जी यहाँ पे देख रहे हैं रामायण और मैं भी जा रही हूँ अब घर पे। जल्दी मिलेंगे ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। Thanks for watching, bye bye.